हलो शभी भाई बेहनों को मेरा नमस्काद आज हलका हलका बारिश वो रही तो बच्चों को आलू और बेशन का चिप्स खाने का मन है मैं बड़ी बड़ी आलू ली हुए अब इसको छील रही हूँ छील के चिप्स काटेंगे उसके बाद अच्छी तरीके से भूलेंगे हाँ दोस्तों मैं यह चिप्स बना रही हूँ पतला पतला अलो का करन कर दो defended दो का ड्राम मैं इ molé नraumस्तों में बादो conscious मैं ढумआ हुआ än रही हुआ कर दो अख कर दो किप्सक्स का ऩो किर दो हुआ यहाँ कि वह ऊआил को अव interests बासे का रह बासे शूआ हाँ देखिए इसको हम अच्छी तरीके से पानी में धूल रहे हैं अब एक दम साफ हो गया है यह देखिए भंबेशन निकाल लिए हैं इसमें आधा चमा छब्री डालेंगे पूरा सा पिसा हुगा मिर्चा डालेंगे इसमें नमक डालेंगे इसमें नमक डालेंगे अब इसका हम गोल बनाएंगे गोल थोड़ा गाढ़ा रहना चाहिए दस्तों यह घुल बन गया है अब हम गैस आन करेंगे यह देखिए अच्छी तरीके से घुल बन गया एक दम गाढ़ा बना है पतला नहीं है बेस्वान करेंगे अब देखिए हम बनाने चल रहे हैं तेल मेरा गरम हो गया है यह देखिए अच्छी तरीके से इसमें डाल रहे हैं चिपस को प्रव मत्स नह सृट। अच्छी तरीक स्पाक हो द Nä यह मत्तों है अच्छी तरीकी श। है है अच्छी तरीक सिह इसको हम पल्टेंगे देखिए दीरे दीरे हम पल्लट दिये हैं अभी एखोड़ा ब्राउन होगा दोस्तों तेज आज में हम इसको पका रहे हैं ताकि जल्दी से बन जाएं हाँ दोस्तों देखिए कितने अच्छे से पकोड़े फूले फूले बन रहे हैं यह ब्राउन हो रहा है थोड़ा और इसको ब्राउन करेंगे उसके बार हम निकालेंगे त्याब रहा है बनके यह बन गया है इसको निकाल गये हैं अब दोबारा डालेंगे जो बचा हुआ है इसको भाई करेंगे यह इसी तरीके से सभी बनाएंगे हाँ दोस्तों यह मेरे अलू के पकोड़े बनके तयार हैं आप इस तरह से बनाईए और खाईए वतायक कैसा लगा दोस्तों मेरे चैनल को अच्छा लगा हो लाइब शेयर सब्सक्राइब करिए धन्वा दोस्तों तुम बचलेंगे यह दोनों बच्चिया हैं मेरी अब इस मेरे वीडियो को लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक्राइब किजिए धन्यवाद